नीले आसमान में एक बार एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था पंखुरी। पंखुरी बहुत ही चंचल और खुशमिजाज थी। वह हर रोज सुबह सुबह सूरज की पहली किरण के साथ उठती और अपने दोस्तों के साथ खेलती। पंखुरी को उड़ने का बहुत शौक था। वह आसमान में ऊंचाई तक उड़ती और बादलों के बीच छिपने की कोशिश करती। कभी कभी वह जंगल के पेड़ों के ऊपर उड़ती और वहां के रंग बिरंगे फूलों को निहारती। एक दिन पंखुरी ने सोचा, क्यों न मैं आज कुछ नया करूं। उसने जंगल के सबसे ऊंचे पेड़ के ऊपर बैठने का फैसला किया। वह पूरी ताकत से उड़ने लगी। उड़ते उड़ते वह थक गई, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। अंत में वह उस ऊंचे पेड़ की चोटी पर पहुंच गई। वहां से उसने पूरे जंगल का दृश्य देखा। दूर दूर तक फैले हुए हरे भरे पेड़, नदी की धाराएं और नाचते हुए रंगीन तितलियां। यह दृश्य देखकर पंखुरी का दिल खुशी से झूम उठा। पंखुरी ने सीखा कि अगर वह कोशिश करती है तो वह किसी भी ऊंचाई को छू सकती है। उसी दिन से पंखुरी ने ठान लिया कि वह रोज नई नई जगहों की खोज करेगी और अपने दोस्तों को भी यह सिखाएगी कि मेहनत से हर सपना साकार हो सकता है। और इस तरह पंखुरी और उसके दोस्तों का हर दिन एक नया रोमांच बन गया। वे सब मिलकर ऊंचाइयों को छूते और खुशियों के रंग बिखेरते।
एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में पिंकी नाम की एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। पिंकी बहुत ही खुशमिजाज और चंचल थी। उसका पसंदीदा काम था पेड़ों की शाखाओं पर बैठकर मीठे मीठे गीत गाना। पूरे जंगल के जानवर उसके गीत सुनने के लिए इकट्ठा हो जाते थे। पिंकी की एक खास बात थी, वह बहुत जिज्ञासु थी। उसे नई नई जगहों पर जाना और वहां की चीजों को देखना बहुत पसंद था। एक दिन पिंकी ने सोचा कि वह जंगल से बाहर निकलकर देखेगी कि दुनिया कितनी बड़ी और सुंदर है। उसने अपनी पंख फैलाए और उड़ान भरी। उड़ते उड़ते वह एक बड़े खेत के ऊपर पहुंच गई, जहां बहुत सारे रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। पिंकी ने सोचा, ये जगह कितनी खूबसूरत है। उसने खेत में उतरकर फूलों की खुशबू का आनंद लिया और उनके बीच खेलती रही। फिर पिंकी ने एक बड़ी नदी देखी जो शांति से बह रही थी। उसने सोचा, मैंने कभी इतनी बड़ी नदी नहीं देखी। वह नदी के किनारे बैठ गई और पानी में अपनी परछाई देखकर खुश होने लगी। वहां उसने कुछ मछलियों से भी दोस्ती कर ली जो पानी में तैर रही थीं। अगले दिन पिंकी ने एक ऊंचा पहाड़ देखा। उसे लगा कि पहाड़ की चोटी से दुनिया और भी सुंदर दिखेगी। वह पहाड़ की ओर उड़ चली। पहाड़ की चोटी पर पहुंचकर उसने देखा कि दूर दूर तक फैले हुए जंगल, खेत और नदियां कितनी अद्भुत दिख रही थीं। पिंकी को बहुत अच्छा लगा और उसने वहां से अपने दोस्तों के लिए एक सुंदर गीत गाया।
जब शाम हो गई तो पिंकी को अपने घर की याद आई। वह जंगल में लौट आई और अपने दोस्तों को अपनी रोमांचक यात्रा के बारे में बताया। उसके दोस्तों ने उसकी कहानियाँ सुनकर खूब आनंद लिया। पिंकी ने अपनी यात्रा से सीखा कि दुनिया बहुत बड़ी और खूबसूरत है और हमें उसकी खोज करते रहना चाहिए। लेकिन सबसे प्यारी जगह हमेशा वह होती है जहाँ हमारे अपने होते हैं, जहाँ हमारा घर होता है।